हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में class six science chapter number five separation of substances के एमसीक्यूज करेंगे, लेकिन इसमें कुछ चेंजेस है। आज के वीडियो में कंप्लीट 20 क्वेश्चंस ना करके आपके लिए पार्ट दो बनाए हैं, part one and part two. Part one में टेन क्वेश्चन और पार्ट टू में नेक्स्ट टेन क्वेश्चन, ताकि आप इन क्वेश्चंस को इजीली अटेम्प्ट कर सके विदाउट वेस्टिंग योर टाइम, क्योंकि वीडियो लंबा हो जाता है, आई अंडरस्टैंड। सो छोटे छोटे वीडियोस में आप इन क्वेश्चंस के आंसर कर सकते हैं। तो without wasting your time start करते हैं MCQs. Question number one, threshing is done by. क्या आप जानते हैं कि थ्रेसिंग की प्रोसेस में क्या होता है, कैसे करते हैं? थोड़ा सा इसको डिस्कस कर लेते हैं। Threshing is the method of separating the grain from the plant. Plant से ग्रेन्स को अलग करने की प्रोसेस क्या कहलाती है? थ्रेसिंग कहलाती है। तो क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि थ्रेसिंग किससे होती है? Beating, animals, machines, all of these. तो सोच के बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो जिसका आंसर होगा ऑल ऑफ दीज. एग्जाम्पल देख लेते हैं एक बार। आप देख सकते हैं कि बीटिंग से इसको अलग किया जा रहा है। आपके सामने स्टॉक है ग्रेन की, अब इसको मार मार के मार मार के इसके दाने क्या किए जाएँगे, अलग किए जाएँगे। तो इस प्रोसेस को क्या कहा जाता है? थ्रेसिंग कहा जाता है। Number two, filtration is method to separate the components of a. सबसे पहले क्वेश्चन को अंडरस्टैंड कीजिए कि क्या पूछ रहा है। Filtration is a method to separate the components of a. किसके कंपोनेंट को अलग किया जाता है? A mixture of a liquid and insoluble substances, B solution, C both A and B, D pure substance. तो बताइए कि किसको अलग किया जाता है। तो इसका राइट आंसर होगा option number A, mixture of liquid and insoluble substance. जो मिक्सचर पानी के अंदर सॉल्यूबल नहीं होता उसको फिल्ट्रेशन की प्रोसेस से क्या किया जाता है, अलग किया जाता है। Number three, sand from water is separated by. पानी से मिट्टी को अलग करने की प्रोसेस क्या होती है, किस प्रोसेस से अलग करते हैं? A sieving, B evaporation, C filtration, D sedimentation and desantation. तो इसका राइट आंसर क्या होगा? Option number D, sedimentation and desantation. ये दो अलग अलग प्रोसेस होती हैं, इसको देख लेते हैं कैसे करते हैं। बच्चों देखिए, बीकर में आपको क्या दिख रहा है? पानी दिख रहा है और मिट्टी दिख रही है। मिट्टी जो है वो पानी से क्या है, भारी है। जो भारी पार्टिकल होगा, भारी जो कंपोनेंट होगा वो क्या होगा, पानी के अंदर नीचे सेटल डाउन हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं आपके सामने पिक्चर में ये मिट्टी है नीचे जम चुकी है। जब कोई भी भारी चीज नीचे जम जाती है, पानी ऊपर आ जाता है, तो उस प्रोसेस को क्या कहा जाता है, सेडिमेंटेशन कहा जाता है। दूसरी प्रोसेस है आपकी डिसैनिटेशन। इसमें क्या होता है कि जो आप पिक्चर में देख सकते हैं ये कंटेनर है, इसके नीचे जो मिट्टी है वो जमी हुई है। अब इसके ऊपर का जो पानी है वो क्लियर वाटर दूसरे कंटेनर में खाली किया जाता है। तो आप देख सकते हैं कि जो इम्प्योरिटीज है वो नीचे है और क्लियर वाटर दूसरे कंटेनर में खाली कर दिया गया है। तो ये दो प्रोसेस हैं जिससे कि आप मिट्टी को पानी से अलग कर सकते हैं। Number four, the process of conversion of water vapour into liquid is called. Water vapour का पानी में कन्वर्ट होने की प्रोसेस क्या कहलाती है? कंडेंसेशन, इवेपोरेशन, सेडिमेंटेशन, डिसैनिटेशन। देखिए बच्चों, इवेपोरेशन में क्या होता है, पानी वाटर वेपर में कन्वर्ट होता है, लेकिन जो हमारा आंसर है वो होगा कंडेंसेशन। इसमें क्या होता है, जो वाटर वेपर है वो पानी में कन्वर्ट होगा, तो करेक्ट आंसर होगा इसका condensation. Number five, the property which form the basis of sieving. अब समझिए क्वेश्चन पूछ क्या रहा है, किस प्रॉपर्टी के कारण हम सिविंग प्रोसेस को काम में लेते हैं। क्या होगा, कंपोनेंट जो होगा उसमें डिफरेंट इन वेट होगा तो हम सिविंग की प्रोसेस को काम में लेंगे, या फिर डिफरेंस इन कलर होगा, या फिर डिफरेंस इन शेप होगा, या फिर डिफरेंस इन साइज होगा। इसका आंसर क्या होगा बताइए। क्वेश्चन आपको समझ में आया? मैंने पूछा जो सीविंग की प्रोसेस है वो काम में क्यों ली जाती है। जब दो कंपोनेंट के बीच में अगर वेट में डिफरेंस होगा तो ली जाएगी, या फिर कलर में डिफरेंस होगा तो ली जाएगी, या फिर शेप में डिफरेंस होगा तो ली जाएगी, या फिर डिफरेंस इन साइज होगा। जब दो कंपोनेंट के साइज में डिफरेंस होगा तो कौन सी प्रोसेस काम में ली जाएगी? बच्चों अपना राइट आंसर यही होगा, डिफरेंस इन साइज। देखिए सीविंग का मतलब क्या होता है, अगर हिंदी में आपको समझाऊं तो छानना। आटे को हम छानते हैं ना, तो जो आटा है और उसके ऊपर जो कुछ इम्प्योरिटीज होती है उनमें किसका डिफरेंस होता है, साइज का डिफरेंस होता है, तभी तो हम ये सीविंग की प्रोसेस काम में ली जाती है। तो इसका आंसर होगा हमारा option number D, difference in size. Number six, peanuts are separated from a mixture of wheat and peanut by. Peanut को व्हीट और पीनट के मिक्सचर से किस तरह से अलग किया जाएगा? फिल्ट्रेशन से, हैंड पिकिंग से, कंडेंसेशन से या फिर विनोइंग से। अब आप देख सकते हैं व्हीट और पीनट की साइज क्या होती है, बहुत अलग होती है। अच्छा ये बात बताइए, जो व्हीट है उसकी साइज बड़ी होती है कि पीनट की साइज बड़ी होती है? और पीनट का मतलब पता है क्या होता है? मूंगफली, राइट। तो जो व्हीट है उसके अंदर अगर मूंगफली है तो उसको हम उसको कैसे अलग करेंगे? वही हमारा आंसर है। क्या होगा हमारा answer? Answer option number B, hand picking. हम उसको हाथ से अलग करेंगे। और हैंड पिकिंग भी क्या है, एक सेपरेशन की प्रोसेस है। Number seven, mixture need to be separated because. बच्चों सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि मिक्सचर क्या होता है। मिक्सचर मतलब कोई भी दो कंपोनेंट या फिर सब्सटेंस आपस में मिक्स होते हैं उसे मिक्सचर कहा जाता है। तो mixture need to be separated because, mixture को अलग क्यों किया जाता है? आपके सामने ऑप्शन है to remove undesirable substances, B to get desirable substances, C to obtain pure substances, D all of the above. तो इसका आंसर क्या होगा? सबसे पहले ऑप्शन को अंडरस्टैंड करने की कोशिश कीजिए कि ऑप्शंस क्या बता रहे हैं।
तो बच्चों सबसे पहले बात करते हैं ऑप्शन नंबर ए की, तो to remove undesirable substances. Undesirable मतलब कि जिनकी हमें जरूरत नहीं है उनको रिमूव करने के लिए। B to get desirable substance, जो डिजायरेबल सब्सटेंस है उनको लेने के लिए। C to obtain pure substances. अब इस ऑप्शन में कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, मैं बहुत सिंपल तरीके से आपको समझाती हूँ। एग्जाम्पल लेते हैं एयर की। तो एयर में क्या होता है कि बहुत सारी गैसेज होती हैं। अगर मैं बोलूँ कि मुझे एयर से ऑक्सीजन को अलग करना है, तो अब ऑक्सीजन क्या हुई? प्योर सब्सटेंस। तो एयर से ऑक्सीजन को अलग करने की जो प्रोसेस होगी वो सेपरेशन से होगी। तो जो ऑप्शन नंबर सी है टू ऑब्टेन प्योर सब्सटेंस, तो एयर में से ऑक्सीजन को हम अलग करेंगे वो क्या होगा? प्योर सब्सटेंस। और D all of the above. तो सारे प्रोसेस के लिए हम क्या यूज करते हैं? सेपरेशन की प्रोसेस को काम में लेते हैं। Number eight, butter is separated from milk by. Milk से बटर को सेपरेट कैसे किया जाता है, किस प्रोसेस से किया जाता है? A churning, B filtration, C desalination, D none of these. तो इसका आंसर तो I hope सबको आता होगा, क्योंकि सब अपने घरों में देखते हैं कि मिल्क से बटर को कैसे अलग किया जाता है। तो राइट आंसर होगा चर्निंग। और आप फोटो देखते समझ जाएंगे कि मैं क्या कह रही हूँ। आपने देखा होगा गांव में इस तरह से जो हमारा दूध होता है उसमें से क्या अलग किया जाता है, बटर को अलग किया जाता है। तो आप देखेंगे इसके ऊपर क्या आ जाएगा, मक्खन आ जाएगा। इस तरह से मिक्स करने से हम इसको हिंदी में क्या बोलते हैं, मथनी। तो मथनी से जब हम इसको मिक्स करते हैं तो क्या होगा, जो बटर होगा वो ऊपर आ जाएगा और मिल्क क्या होगा, नीचे रह जाएगा। Nine, at water treatment plants the river water is filtered by using. जहां पर पानी को साफ किया जाता है वहां पर जो रिवर का पानी होता है उसको कैसे फिल्टर किया जाता है, क्या यूज करते हैं वहां पे? A filter paper, B porcelain filters, C cloth filters, D sand filters. तो राइट आंसर होगा option number D sand filters. आप फोटो में देख सकते हैं जहां पर ट्रीटमेंट प्लांट्स होता है वहां पे इतने बड़े बड़े सैंड फिल्टर्स लगाए जाते हैं जो रिवर वाटर होता है उसको क्लीन करने के लिए। Number ten, the process of separation of tea leaves by strainer is called. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, क्या पूछ रहा है, चाय पत्ती को छलने से अलग करने की प्रोसेस क्या कही जाती है? A filtration, B evaporation, C condensation, D sedimentation. तो इतना सिंपल क्वेश्चन का आंसर आप सभी जानते हैं, इसका आंसर क्या होगा। I think मुझे वेट करने की जरूरत नहीं है। Option number A filtration. तो बच्चों आज हमने पार्ट वन में टेन क्वेश्चन किए, नेक्स्ट पार्ट में इसके रिमेनिंग टेन क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताना और आपने टेन में से कितने क्वेश्चन सही किए उसको मेंशन करना मत भूलना। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें and don't forget to press bell button ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिल सके। मिलते हैं नए वीडियो के साथ में, till then take care and have a good day.